आज मीडिया वाले, न्यूज़ चैनल वाले बहुत आगे निकल गए, इतने आगे निकल गए कि एकदम हाथ से ही निकल गए। बहुत तरक्की की है न्यूज़ चैनल वालों ने बाबा।
80 प्रतिशत हमारी आबादी हिंदू है, 80 प्रतिशत आबादी सनातन धर्म को मानती है।
बोटियां नोचने वाला गीदड़ गला फाड़ने से शेर नहीं बन जाता।
लेकिन मानो सियासत ने हिंदुओं को सॉफ्ट टारगेट मान लिया है।
क्या आपको लगता है कि बॉलीवुड का इजी टारगेट है सनातन धर्म?
हम लोग इसीलिए सवाल पूछ रहे हैं कि कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के नेताओं में क्या हिंदू विरोधी बातों की कोई प्रतियोगिता चल रही है, कि कंपटीशन चल रहा है?
चुप कर कुत्ते। हिंदू आस्था को रौंदने की निरंतर कोशिश हो रही है।
क्या हिंदू चुप रहेंगे?
किसी और धर्म के बारे में ऐसा करते हैं तो सरतन से जुदा होने के नारे लगने शुरू हो जाते हैं।
अच्छा, फिर उसके बाद आप कहते हैं कि हिंदू कट्टर हो रहा है, हिंदू बड़ा गुस्से में आ गया है, हिंदू जो है त्रिशूल लेकर, तलवार लेकर अब जो है नारेबाजी पर उतर आया है और डराने धमकाने पर उतर आया है।
ये यही है वो मैम साहब जिनके बारे में तुम बात कर रहे थे।
जैसा बाकी धर्मों का डर होता है वैसे हिंदुओं का भी डर होना चाहिए।
अरे आप बार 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 किसी की कि सब्र का बांध तोड़ने की भरसक कोशिश करेंगे तो फिर और क्या होता हुआ नजर आएगा?
तो godi Media का जो स्वर्ण युग चल रहा है वो अभी चलेगा, अभी चलेगा, लंबा चलेगा।
कि मोदी के आठ साल सनातन संस्कृति का ये पुनर्जागरण का काल है क्या?
मैं मानता हूं कि मोदी के आठ साल सनातन का स्वर्ण काल।
मोदी के आठ साल सनातन का स्वर्ण काल और सनातन का सूर्योदय, विपक्ष में भय।
तो ये जो godi Media है ये हमारे डेमोक्रेसी का हत्यारा है, उससे कम कुछ भी नहीं है।
अगर विवाद और फसाद के मुद्दे नहीं ढूंढेंगे तो ना चाहते हुए भी आपको महंगाई पर डिबेट करना पड़ेगा, बेरोजगारी पर सवाल पूछना पड़ेगा, पेट्रोल डीजल के दाम पर सवाल पूछना पड़ेगा, सत्तानवे प्रतिशत लोगों की आय देश में कैसे कम हो गई ये पूछना पड़ेगा।
जब हिंदुओं की बात कर रहे हैं तो आप कह रहे हैं आज आप महंगाई पर बात करिए। रागिनी जी, आज आप कह रही हैं महंगाई पर, अब आपको सारी चीजें पता है। आज क्योंकि बेचारा हिंदू पिट रहा है और वो त्योहार बनाने लायक नहीं, आज आप मुझ, मुझ पर आरोप लगा रही है कि आज मैं हिंदू मुसलमान और हम ये डिबेट कर रहे हैं।
महंगाई के नाम पर, महंगाई के महंगाई के नाम पर ये सब कुछ नहीं हो सकता।
अभी आपने बताया आप भी हिंदू मैं भी हिंदू,
और यहां महंगाई की चिंता हो रही है, कमाल की बात है।
लेकिन यहाँ तो पत्रकारिता नहीं करने के लिए पत्रकार कहे जा रहे हैं और उन्हें सम्मान भी मिल रहा है। तो इस समाज में एक खूबी है, मैंने देखा है इस समाज को बहुत गहराई से, कि दलालों को भी महफिल मिलती है।
अरे कहना क्या चाहते हो?
जो देश godi Media से नहीं लड़ सकेगा वो क्या ही लड़ेगा अपनी गरीबी से, ट्रैफिक जाम की समस्याओं से और जर्जर होते सरकारी अस्पतालों की समस्याओं से। भले आप मुझे ना देखें, लेकिन टेलीविज़न पर न्यूज़ के नाम पर जो गंदा नाला बहकर आपके घरों में आ रहा है उसे देखना बंद करना ही होगा।
पता है ना आप सबको? नहीं पता है, कहां पता है? हाथ ऊपर करो किसको पता है।